हेलो बच्चों, welcome to Excellent Academy Kurhadi. Excellent Academy Kurhadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में SSC 10th class mathematics first का chapter number third arithmetic progression. तो इस Arithmetic Progression का हम प्रॉब्लम सेट थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं। आज का ये लेक्चर नंबर सेवन है इस चैप्टर का। तो इस प्रॉब्लम सेट में हम आज की इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जिसमें एमसीक्यूज है वन से लेकर टेन तक, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वन से लेकर टेन तक, साथ साथ क्वेश्चन नंबर टू भी कवर करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कवर करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव भी कवर करेंगे। ठीक है, बाकी के जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर एट में कवर करेंगे। तो मैथमेटिक्स के सॉल्यूशन अब हो जाएंगे आसान, बने रहे हमारे साथ। तो मैथमेटिक्स के सॉल्यूशन आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे, हमारे साथ बने रहे। हमारे चैनल एक्सलेंट एकेडमी कुराड़ी को लाइक्स करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलो प्रॉब्लम सेट थ्री के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तक स्टार्ट करते हैं। तो प्रॉब्लम सेट थ्री का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन ऐसा है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का, the sequence minus ten, minus six, minus two और टू, ये हमारे पास एक सीक्वेंस दी है। तो ये एपी है क्या नहीं चेक करना है। अगर एपी है तो क्यों है, रीजन मतलब कॉमन डिफरेंस क्या है, कांस्टेंट है कि नहीं है, तो कॉमन डिफरेंस क्या है वो आपको फाइंड करना है। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले अब यहाँ पे जो सीक्वेंस दी है आपके पास में, तो सबसे पहले डी फाइंड करेंगे। तो डी यानी क्या होता है, कॉन्सेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस। तो कॉन्सेक्यूटिव टर्म यानी माइनस सिक्स और माइनस टेन का डिफरेंस, माइनस टू और माइनस सिक्स का डिफरेंस और टू और माइनस टू का डिफरेंस। डिफरेंस यानी माइनस, तो माइनस सिक्स और माइनस टेन का जब डिफरेंस करेंगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाए, मतलब minus six minus minus ten लिखेंगे। ठीक है, तो ये minus six as it is रहेगा, माइनस माइनस प्लस टेन हो जाएगा और टेन में से सिक्स गए तो फोर आ रहा है। फिर माइनस टू और माइनस सिक्स का डिफरेंस, देखो माइनस टू और माइनस सिक्स का डिफरेंस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस सिक्स और माइनस टू तो फोर ही आंसर आएगा। फिर टू और माइनस टू का डिफरेंस, तो माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा, प्लस टू और टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कॉमन डिफरेंस है, कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव टर्म, कॉन्सेक्यूटिव टर्म यानी आगे वाली माइनस पीछे वाली, मतलब T two minus T one, T three minus T two, T four minus T two, इन सबका जो डिफरेंस है, मतलब कॉन्सेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस यहाँ पे क्या आ रहा है, कांस्टेंट आ रहा है, इसीलिए एपी है, क्योंकि रीजन क्या है, डिफरेंस फोर है। तो which option, तो देखो आपका बी ऑप्शन है, तो is an AP, reason D is four. तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि ये बी ऑप्शन है करके, B option. Question number second की बात करेंगे अभी, first four term of AP are, तो आपको फर्स्ट फोर टर्म एपी के फाइंड आउट करना है, एपी की फर्स्ट फोर टर्म फाइंड करना है Whose first term, जिसकी फर्स्ट टर्म माइनस टू है, फर्स्ट टर्म यानी a equal to minus two और कॉमन डिफरेंस दिया माइनस टू, तो डी यानी माइनस टू। तो फर्स्ट एपी की फोर टर्म, ये ए ऑप्शन होगा कि बी ऑप्शन होगा कि सी ऑप्शन होगा कि डी ऑप्शन है, तो वो चेक करते हैं। तो आपको ए और डी पता है तो आप फर्स्ट फोर टर्म या कोई भी टर्म आप फाइंड कर सकते हैं। तो फर्स्ट टर्म यानी ए होगा, क्योंकि फर्स्ट टर्म यानी ए होता है। सेकंड टर्म यानी A plus one D, two है तो वन डी है, टी थ्री मतलब थर्ड टर्म निकालना है तो थ्री है तो ए प्लस टू डी मतलब एक कम होता है। टी फोर है तो ए प्लस थ्री डी मतलब फोर से एक कम, ओके, क्योंकि फार्मूला क्या होता है A plus N minus one D, N minus one मतलब एन रहेगा तो एन माइनस वन रहेगा, तो फोर है तो थ्री, थ्री है तो टू, टू है तो वन, ओके, और टी वन यानी फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म माइनस टू, फिर टी टू यानी ए प्लस डी, तो ए की वैल्यू कितनी है माइनस टू है और प्लस डी की वैल्यू कितनी है माइनस टू, तो प्लस के आगे में माइनस है तो माइनस टू रहेगा। फिर माइनस टू और माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस फोर हो जाएगा। फिर ए प्लस टू डी बोल रहा है तो ए की value minus two plus two D, D की वैल्यू माइनस टू, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, टू टू जा फोर, तो माइनस फोर और माइनस टू माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में ए प्लस थ्री डी बोल रहा है तो ए की value minus two plus three D, तो डी की वैल्यू माइनस टू है, तो थ्री टू जा माइनस सिक्स हो जाएगा, माइनस सिक्स और माइनस टू माइनस एट हो जाएगा। आप शॉर्टकट ऐसे भी फाइंड आउट कर सकते हो कि ए यानी माइनस टू है, कॉमन डिफरेंस माइनस टू है, तो minus two minus two add करना है, तो माइनस टू में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस फोर, माइनस फोर में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस सिक्स, माइनस सिक्स में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस एट। ये शॉर्टकट ट्रिक्स आप फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट टर्म माइनस टू है, कॉमन डिफरेंस क्या माइनस टू, तो माइनस टू में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस फोर, माइनस टू में माइनस टू, माइनस फोर में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस सिक्स, और माइनस सिक्स में माइनस टू ऐड करोगे तो माइनस एट। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन रहेगा, ठीक है। अगर ये एमसीक्यू का पूछता है तो शॉर्टकट में आप सॉल्व कर सकते हो, और एमसीक्यू का है तो ऐसे शॉर्टकट में सॉल्व करना है, बट मैंने ऐसा डिटेल में आपको सॉल्व करके दे दिया, ठीक है। <coughs> नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड, अब एमसीक्यू का थर्ड क्वेश्चन देखेंगे तो what is sum of first thirty natural number. आपको फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर का सम फाइंड करना है। तो फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर का सम फोर सिक्स फोर होगा कि फोर सिक्स फाइव होगा कि फोर सिक्स टू होगा कि फोर सिक्स वन होगा। तो फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर का सम अपने को निकालना है। तो फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर क्या होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, और लास्ट वाला क्या रहेगा, थर्टी वाला ही रहेगा। तो फर्स्ट फर्स्ट वन रहेगा, सेकंड टू रहेगा, तो थर्टी वाला थर्टी ही रहेगा। तो आपको पता है यहाँ पे फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म मैंने क्या है आपके पास, तो ए होता है, ए यानी कितना दिया है, वन दिया है, और लास्ट टर्म मैंने टी थर्टी कितना दिया है, थर्टी। तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दिया रहेगा तो अपन सम निकाल सकते हो। तो एस एन का वो वाला फार्मूला लगाना जहां फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म होता है। तो n by two first term plus last term, वो भी फार्मूला है, n by two twice A plus N minus one into D. तो वो फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको फर्स्ट टर्म भी पता है, लास्ट टर्म भी पता है। तो एस एन का formula n by two first term bracket में first term plus last term. तो एस थर्टी हमको थर्टी टर्म्स का सम निकालना है तो एस थर्टी तो थर्टी बाय टू ब्रैकेट में फर्स्ट टर्म और एन के जगह थर्टी आ जाएगा। तो थर्टी बाय टू कितना होता है, फिफ्टीन होता है, और टी वन की वैल्यू कितनी है, वन है, और टी थर्टी की वैल्यू कितनी है, थर्टी है। तो thirty plus one thirty one और इंटू में फिफ्टीन। अब फिफ्टीन से थर्टी वन को मल्टीप्लाई करो तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन के फाइव बच गया कितना, वन, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और वन फोर्टी सिक्स, तो फोर सिक्सटी फाइव ये आपका आंसर रहेगा। मतलब सम ऑफ थर्टी टर्म्स कितना रहेगा, फोर सिक्सटी फाइव। तो विच ऑप्शन, बी ऑप्शन, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अब बात करेंगे एमसीक्यू नंबर फोर की। तो for a given AP T seven मतलब सेवन टर्म दिए, फोर कॉमन डिफरेंस दिया माइनस फोर, तो आपको ए फाइंड करना है। तो यहाँ पे अब ए फाइंड करने की तो ए की वैल्यू सिक्स होगी कि सेवन होगी कि ट्वेंटी होगी कि ट्वेंटी एट होगी। मतलब ए ऑप्शन में सिक्स दिया है, बी ऑप्शन में सेवन दिया है, सी ऑप्शन में ट्वेंटी दिया है, डी ऑप्शन में ट्वेंटी एट दिया है। तो ए की वैल्यू क्या होगी वो आपको फाइंड आउट करनी है। तो आपके पास सोल्यूशन में क्या दिया है, फॉर अ गिवन एपी के लिए सेवन टर्म दिए फोर और कॉमन डिफरेंस कितना दिया माइनस फोर, आपको ये फाइंड करना है। तो यहाँ पे टर्म दी है सेवन टर्म, तो इस सेवन टर्म तो हम एन टर्म का फार्मूले का यूज करेंगे क्योंकि आपको गिवन में डी का तो कोई फार्मूला है नहीं, ए का तो कोई फार्मूला नहीं है, आपको टर्म्स का एन टर्म्स का फार्मूला है, तो आप एन टर्म्स का फार्मूला लगाओगे। तो T N equal to A plus N minus one into D, ये आपका फार्मूला है। कोई भी टर्म निकालनी है तो टी एन का formula A plus N minus one into D होता है। तो एन के जगह सेवन लिखोगे, ए आपको फाइंड आउट करना है तो ए एज इट इज रहेगा, एन के जगह सेवन आएगा, सेवन माइनस वन और कॉमन डिफरेंस की वैल्यू माइनस फोर दी है। अब टी सेवन की वैल्यू देखो गिवन में दी है फोर, तो इसकी जगह फोर लिख देंगे, फिर इक्वल टू में ए एज इट इज रहेगा, प्लस एज इट इज रहेगा, सेवन में से वन के तो सिक्स बचेंगे और ब्रैकेट में minus four as it is रहेगा। फिर four as it is equal to में ए जैसा का वैसा, ये plus minus minus six four जा ट्वेंटी फोर, साइन चौ चौबीस हो जाएगा। अब minus twenty four right left hand side में लाओगे, प्लस ट्वेंटी फोर, ए को एज इट इज रखोगे जगह पे क्योंकि ये हमको फाइंड आउट करना है। तो ट्वेंटी फोर और फोर ट्वेंटी एट, तो विच ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो D option is twenty eight, this is correct. तो बताओ यहाँ पे हमको ए फाइंड करने के लिए हमने हमने किसका फार्मूला लगाया, टी एन का फार्मूला लगाया, एन टर्म का फार्मूला लगाया। क्यों? क्योंकि आपको टी सेवन दिया था, सेवन टर्म दी थी, ठीक है। अब बात करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन की। तो for a given AP, given AP के लिए आपके पास ए दिया है थ्री पॉइंट फाइव डी और कॉमन डिफरेंस दिया है जीरो और एन दिया है वन हंड्रेड वन, एन की वैल्यू, तो आपको टी एन फाइंड करना है। तो टी एन पता है कि क्या निकलेगा, तो वो थ्री पॉइंट फाइव ही निकलेगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस जीरो है, डिफरेंस जीरो है तो सेकंड टर्म में फाइंड करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव में जीरो ऐड करोगे, थर्ड टर्म फाइंड करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव में जीरो ऐड करोगे, फोर्थ टर्म फाइंड करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव में जीरो ऐड करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव ही आंसर आएगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस क्या है, जीरो। अगर कॉमन डिफरेंस जीरो है तो फर्स्ट टर्म जो रहेगी वही एन टर्म रहेगी, मतलब हजार भी टर्म रहेगी, पांच सौ भी टर्म रहेगी, कोई भी टर्म रहेगी। तो अगर चेक करना चाहते हो तो आप टी एन का फार्मूला लगा के चेक कर सकते हो। तो ए की वैल्यू three point five, common difference zero दिया है, एन दिया है वन हंड्रेड वन, हमको टी एन फाइंड करना है। तो टी एन का फार्मूला आपको पता है A plus N minus one into D, तो एन के जगह वन हंड्रेड वन मतलब आपको सौवीं टर्म निकालनी है।
ठीक है, तो टी एन के एन की वैल्यू क्या लिखोगे, 101 लिखोगे, ये 3.5, 101 माइनस 1 और डी की वैल्यू 0, तो ये 0 से मल्टीप्लाई करोगे तो 0 हो जाएगा, तो 3.5 प्लस 0 तो 3.5। तो आपके एन टर्म्स मतलब तो एन की वैल्यू 100 है तो एक्स, एन की वैल्यू 101 है, तो 101 वाली टर्म्स भी 3.5 ही रहेगी क्योंकि कॉमन डिफरेंस क्या है, 0 है। ठीक है, तो which option A option, which option B option, B option is correct 3.5। अब बात करेंगे सिक्स क्वेश्चन की। तो सिक्स क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इन एन एपी, एक एपी है, फर्स्ट टू टर्म जिसकी फर्स्ट टू टर्म दी है माइनस थ्री और फोर, तो आपको ट्वेंटी फर्स्ट टर्म निकालनी है। तो ट्वेंटी फर्स्ट टर्म, तो आपको पता है कोई भी टर्म निकालने के लिए ए और डी की जरूरत पड़ती है। तो फॉर अ गिवन एपी के लिए first term two terms minus three और फोर दिया है, तो आपको ट्वेंटी फर्स्ट टर्म निकालनी है। तो ट्वेंटी फर्स्ट टर्म निकालने के लिए कोई भी टर्म निकालने के लिए ए और डी की जरूरत पड़ती है। तो ए यानी माइनस थ्री हो जाए क्योंकि वो फर्स्ट टू टर्म में है, तो फर्स्ट टर्म माइनस थ्री है तो ए की वैल्यू माइनस थ्री हो जाएगी, और कॉमन डिफरेंस यानी कॉन्सेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस मतलब फोर और माइनस थ्री का डिफरेंस, फोर और माइनस थ्री का डिफरेंस, डिफरेंस यानी माइनस, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो फोर प्लस थ्री सेवन हो जाएगा। अब ए की वैल्यू माइनस थ्री, डी की वैल्यू सेवन, तो आप टी ट्वेंटी वन निकाल सकते हो। तो उसके लिए टी एन का फॉर्मूला लगाएंगे, A plus N minus one into D, तो एन के जगह ट्वेंटी वन आ जाएगा और ए की ए की जगह माइनस थ्री, एन की जगह ट्वेंटी वन माइनस वन और डी के जगह सेवन, डी की वैल्यू सेवन दी है, कॉमन डिफरेंस। फिर ये minus three as it is रहेगा, ट्वेंटी वन में से वन गए तो ट्वेंटी और ये सेवन एज इट इज रहेगा, minus three as it is, twenty seven जा वन फोर्टी, वन फोर्टी में से थ्री गए तो वन थर्टी सेवन, तो ट्वेंटी वन जो ट्वेंटी फर्स्ट जो टर्म रहेगी वो वन थर्टी सेवन रहेगी। तो which option, C option is correct. Okay, C is one thirty seven. तो आपको समझ में आ गया होगा ये सिक्स एमसीक्यूज बहुत आसान था। ट्वेंटी फर्स्ट टर्म निकालनी थी तो आपको ए और डी फाइंड करना था, तो फर्स्ट टू टर्म जो दी थी उससे हमने ए और डी फाइंड किए, फिर टी एन का फार्मूला लगाए, कैलकुलेशन किए और सी निकल गया ऑप्शन वन थर्टी सेवन। ओके, बात करेंगे अभी सेवन क्वेश्चन की कि if for any AP, कोई भी एपी के लिए अगर डी फाइव है तो T eighteen minus T thirteen क्या होगा। तो T eighteen minus T thirteen ये निकालना है, तो टी मतलब eighteen term minus thirteen terms क्या होगा। तो ऑप्शन दिया है A five, B twenty, C twenty five, D thirty. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा वो हमको फाइंड करना है। तो सोल्यूशन में for AP, for a given AP common difference five दिया है तो eighteen term minus thirteen terms निकालना है। तो यहाँ पे हम टी एन का फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि टर्म्स की बात चल रही है, तो A plus N minus one into D. अब T eighteen minus T thirteen ये हमको निकालना है, तो एटीन के समय इस एन के यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ एन है वहां एटीन आ जाएगा, कॉमन डिफरेंस की वैल्यू फाइव रहेगी, ये हमको नहीं पता, तो ए जैसा का वैसा रहेगा, प्लस एन के जगह एटीन आएगा, माइनस वन और डी की वैल्यू फाइव। अब बात करेंगे टी थर्टीन, तो माइनस के आगे में बहुत बड़ी टर्म आने वाली इसलिए ब्रैकेट में लिखेंगे। तो टी थर्टीन के समय ये एज इट इज रहेगा, एन के जगह थर्टीन माइनस वन और डी की जगह फाइव तो रहेगा ही रहेगा।
अब इसको सॉल्व करो, ए जैसा का वैसा 18 में से 1 गए तो 17, ये 5 जैसा का वैसा, इसका ब्रैकेट हमने ओपन किए तो ये प्लस ए का माइनस ए हो गया, ये प्लस का माइनस 13 में से 1 गए 12 और ये 5 जैसा का वैसा रहेगा। अब ये ए प्लस ए माइनस ए कैंसिल हो गया, ठीक है। अब 17 5 जा तो 85 होता है, अगर नहीं पता तो आप ऐसे कर सकते हो, 5 7 जा 35, 35 के 5 बचे 3, 5 1 जा 5, 5 और 3 वो 8, तो 85। 12 5 जा 60, बारह पंचे साठ होता ही है। अब 85 में से 60 के तो 5 में से 0 गए 5, 8 में से 6 गए 2 तो 25। तो 18 टर्म्स और 13 टर्म्स का जो डिफरेंस रहेगा वो कितना रहेगा, 25। तो which option, C option is correct. अब बात करेंगे हम 8 क्वेश्चन की। तो 8 क्वेश्चन क्या बोल रहा है, sum of first 5 multiple of 3। तो सम निकालना इस बार फर्स्ट 5 मल्टीपल ऑफ 3, और मल्टीपल ऑफ 3 बोला तो फर्स्ट 5 मल्टीपल ऑफ 3 बोला तो क्या होगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो 3 के टेबल में आने वाले, मल्टीपल ऑफ 3 का मतलब 3 के टेबल में आने वाले, तो आपको 5 तक चलना है, 3 5 जा 15 तक चलेगा। तो यहाँ पे ए यानी कितना होगा, 3 होगा। कॉमन डिफरेंस कितना होगा, अगर मल्टीपल ऑफ 3 है तो कॉमन डिफरेंस 3 आएगा, और आप चेक भी कर सकते हो 6 माइनस थ्री थ्री आ रहा है। तो आपको सम निकालना है 5 मल्टीपल ऑफ 3, तो यस 5 हमको निकालना है। तो हम एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे, n by two twice A plus N minus one into D. आप वो भी निकाल लगा सकते थे, S N equal to N by two first term plus last term भी लगा सकते थे, ठीक है। तो मैंने नहीं लगाया, एस एन का फॉर्मूला लगाया N by two twice A plus N minus one into D. Okay, तो एन के जगह कितना आ जाएगा, 5, क्योंकि 5 मल्टी मतलब मल्टीपल ऑफ मतलब 5 फर्स्ट 5 मल्टीपल ऑफ 3 का हमको सम निकालना है। तो यस 5, एन के जगह फाइव बाई टू, ए के जगह 3 आ जाएगा, डी के जगह 3 आ जाएगा, एन के जगह 5 आ जाएगा। ये five by two as it is, two three जा सिक्स प्लस फाइव में से वन गए फोर, ये थ्री एज इट इज रहेगा। फिर फाइव बाई टू जैसा का वैसा रहेगा, सिक्स एज इट इज रहेगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्स एटीन होता है, टू नाइन जा एटीन और नौ पाँच पंचे चार, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो which option, A option, A option is correct. मतलब अगर आप इन तीन इन इनका सम करोगे तो हंड्रेड परसेंट फोर्टी फाइव आएगा ही आएगा। तो फर्स्ट 5 मल्टीपल ऑफ 3 का सम कितना आया, 45। तो बहुत आसान था ये भी। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 की। तो क्वेश्चन नंबर 9 क्या बोल रहा है, 15, 10 और 5, इस एपी में sum of first 10 terms निकालना है। तो बिल्कुल ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह, 8 क्वेश्चन की तरह है कि फर्स्ट 10 टर्म्स का हमको सम निकालना है। तो सबसे पहले इन द गिवन एपी में आपके पास गिवन एपी जो दिया है 15, 10, 5, ये हमारे पास गिवन एपी दिया है। तो यहाँ फर्स्ट टर्म 15 है, कॉमन डिफरेंस 10 माइनस 15, आगे वाली टर्म माइनस पीछे वाली टर्म, तो माइनस फाइव है, ठीक है। 10 में से 15 के तो माइनस फाइव, यहाँ पे माइनस माइनस फाइव हो रहा है, मतलब 15 में से माइनस फाइव के तो 10, 10 में से माइनस फाइव के ऐसा, तो कॉमन डिफरेंस माइनस फाइव दिया है। तो हमको हमारे पास जो एपी दी है उसका टेन टर्म्स का फर्स्ट टेन टर्म्स का सम निकालना है, तो एस टेन हमको निकालना है। तो एस टेन निकालने के लिए हम एस एन का फार्मूला लगाएंगे। तो एस एन इक्वल टू क्या होता है, N by two twice A plus N minus one into D, ये वाला हम फार्मूला लगाएंगे। N by two twice A plus N minus one into D. तो एन के जगह टेन आ जाएगा, जहां एन है वहां टेन आ जाएगा, तो ये टेन बाई टू हो जाएगा। अब ट्वाइस ए, तो ए के जगह कितना है, फिफ्टीन है, एन के जगह ये टेन आ जाएगा, टेन माइनस वन, और कॉमन डिफरेंस कितना दिया, माइनस फाइव, तो ब्रैकेट में माइनस फाइव लिखेंगे। तो टू फाइव जा कितना होता है टेन, तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा। टू फिफ्टीन जा थर्टी, टेन में से वन गया नाइन, और ब्रैकेट में minus five as it is रहेगा। फिर नीचे में ये फाइव जैसा का वैसा, क्योंकि टू फाइव जा टेन हुआ था, ठीक है, फाइव जैसा का वैसा रहेगा, ब्रैकेट में थर्टी जैसा का वैसा, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो ये plus minus minus forty five होगा। फिर फाइव जैसा का वैसा, थर्टी में से माइनस फोर्टी फाइव गए तो कितने बचेंगे, माइनस फिफ्टीन बचेंगे, क्योंकि फाइव में से जीरो गए फाइव, फोर में से थ्री गए वन, तो माइनस फिफ्टीन बचेगा। और फिफ्टीन फाइव या सेवेंटी फाइव, तो माइनस सेवेंटी फाइव आपका आंसर रहेगा। तो माइनस सेवेंटी फाइव बोले तो ए ऑप्शन, तो ए ऑप्शन रहेगा आपका माइनस सेवेंटी फाइव। ओके, तो मतलब इसमें इस एपी में फर्स्ट टेन टेन टर्म्स का सम जो रहेगा वो कितना रहेगा, माइनस सेवेंटी फाइव रहेगा। अब बात करेंगे लास्ट एमसीक्यूज की कि आपके पास एक गिवन एपी दिया है, उसमें first term is one, first term बोले तो ए यानी वन दिया है, और लास्ट टर्म ट्वेंटी दी है, मतलब टी एन यानी ट्वेंटी दिया है। तो sum of all terms, sum of all term, और एक बात दी है सम ऑफ ऑल टर्म बोले तो एस एन भी दिया है थ्री नाइनटी नाइन, तो आपको फाइंड करना है एन, तो एन की वैल्यू क्या होगी वो हमको फाइंड करना है। मतलब फर्स्ट टर्म दिया है वन, मतलब टी वन यानी वन दिया है, last term last term is twenty है, तो टी एन यानी ट्वेंटी है, और पूरे टर्म्स का सम, तो लास्ट टर्म ट्वेंटी यानी एन की वैल्यू ट्वेंटी है ऐसा नहीं है, लास्ट टर्म यानी टी एन होता है, याद रखना। तो टी एन यानी लास्ट टर्म होता है, अब वो लास्ट टर्म कौन से नंबर की हमको नहीं पता, वो एन ही तो हमको फाइंड करना है। तो लास्ट टर्म ट्वेंटी दिया है और sum of all term, sum of all term बोला तो एस एन होता है थ्री नाइनटी नाइन, तो आपको फाइंड करना है एन। तो एन निकालने के लिए हम एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे, वो भी first term plus last term वाला, तो N by two first term plus last term. तो एस एन की वैल्यू दी है थ्री नाइनटी नाइन, एन हमको फाइंड करना है, तो एन बाई टू जैसा का वैसा रहेगा, फर्स्ट टर्म वन और टी एन जो दिया है लास्ट टर्म वो ट्वेंटी दिया है। तो ये जो डिवाइड वाला जो टू था वो इंटू में चला गया थ्री नाइनटी नाइन के, तो टू नाइन जा एटीन बचा वन, टू नाइन जा एटीन, एटीन और वो बचा वाला वन नाइनटीन, बचा फिर से वन, टू थ्री जा सिक्स और वन सेवन, तो सेवन नाइनटी एट। अब यहाँ जस्ट एन बचेगा और twenty plus one twenty one हो जाएगा। अब ये twenty one seven ninety eight के डिवाइड में आएगा, तो सेवन हंड्रेड नाइनटी एट के डिवाइड में ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन से सेवन नाइन एट को डिवाइड करोगे तो रफ में आपको डिवाइड करो, हंड्रेड परसेंट आपका आंसर थर्टी एट आएगा, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी आई, थर्टी एट, तो थर्टी एट टर्म्स का सम थ्री नाइनटी नाइन रहेगा। और लास्ट टाइम मैंने T thirty eight hundred percent twenty रहेगी, ठीक है। तो इन सबका जो सम है वो आ, मतलब थ्री नाइनटी नाइन आ रहा है, तो यहाँ पे जो एन टर्म्स है वो एन टर्म्स यानी कितनी है, थर्टी एट टर्म्स है पूरी। तो एन की वैल्यू क्या आएगी, थर्टी एट, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे पूरे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कंप्लीट हुए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोल रहा है कि find four term from end, वो भी फ्रॉम एंड से निकालना है, याद रखना, ये फोकस करना है, फ्रॉम एंड से फोर टर्म आपको फाइंड करना है। आपके पास एक गिवन एपी दिया है, तो आपके पास इन गिवन एपी में तो आपको फोर टर्म कहाँ से फाइंड करना है, एंड से, मतलब 49 के पहले, फिर उसके पहले, फिर उसके पहले, ऐसे फोर टर्म फ्रॉम एंड से फाइंड करना है। तो यहाँ पे आपके पास जो गिवन एपी दी है वो minus eleven, minus eight, minus five, इस तरह से गिवन एपी दी है, ठीक है। तो माइनस इलेवन में प्लस थ्री ऐड करोगे तो माइनस एट, माइनस एट में प्लस थ्री ऐड करोगे तो माइनस फाइव, मतलब कॉमन डिफरेंस प्लस थ्री है। तो कॉमन डिफरेंस यहाँ पे जो कॉमन डिफरेंस है इस एपी में, कॉमन डिफरेंस यानी आगे वाली टर्म माइनस पीछे वाली टर्म, तो माइनस एट और माइनस इलेवन का डिफरेंस, तो minus minus plus eleven, plus eleven में से एट की तो थ्री, तो कॉमन डिफरेंस कितना है, थ्री है। अब इसको हम रिवर्स करेंगे क्योंकि हमको लास्ट टर्म, लास्ट टर्म से फोर्थ टर्म निकालनी है, ठीक है, एंड से हमको फोर्थ टर्म फोर्थ टर्म निकालनी है, ठीक है। तो इसको रिवर्स करेंगे एपी को, तो ए जो रहेगा फर्स्ट टर्म वो 49 रहेगा और कॉमन डिफरेंस प्लस थ्री नहीं रहेगा, माइनस थ्री रहेगा। तो जब हम रिवर्स सीरियस सीधे जा रहे थे, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहे थे, ठीक है, एक्चुअल ऑर्डर में जा रहे थे, तो कॉमन डिफरेंस प्लस थ्री, अगर हम उसको रिवर्स करते तो कॉमन डिफरेंस माइनस थ्री आएगा, मतलब 49 में से माइनस थ्री, मतलब उसमें से माइनस थ्री माइनस करेंगे, मतलब कॉमन डिफरेंस, मतलब माइनस कॉमन डिफरेंस जो रहेगा वो माइनस थ्री रहेगा, मतलब 49 में से माइनस थ्री गए, फिर उसके बाद में माइनस थ्री गए, तो उस तरह से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो 49 में से माइनस थ्री गए तो कितने बचते, 46 बचते, तो 46 में से माइनस थ्री गए तो कितने बचेंगे, 43 बचेंगे, फिर 43 में से माइनस तो 40, तो इस तरह से वो फोर्थ टर्म हम फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन हम फार्मूले का यूज करके फाइंड करेंगे, ठीक है। तो रिवर्स करने के बाद में फर्स्ट टर्म 49 रहेगा और कॉमन डिफरेंस प्लस थ्री नहीं रहेगा, माइनस थ्री रहेगा। तो हमको फोर्थ टर्म फ्रॉम एंड से निकालना है, मतलब टी फोर हमको फाइंड आउट करना है। तो टी एन का फार्मूला लगाएंगे A plus N minus one into D, तो एन के जगह फोर आ जाएगा, ए के जगह फोर्टी नाइन आ जाएगा, एन के जगह फोर माइनस वन और कॉमन डिफरेंस माइनस थ्री रहेगा। तो फोर्टी नाइन जैसा का वैसा रहेगा, फोर में से वन की three, three plus minus three, तो three into minus three minus nine होगा, तो फोर्टी नाइन में से नाइन के तो फोर्टी रहेगा। तो फोर्थ टर्म जो रहेगी वो फोर्टी रहेगी हंड्रेड परसेंट। आप चेक कर लो, अगर आपकी फर्स्ट टर्म फोर्टी नाइन है तो सेकंड टर्म कितनी होगी, फोर्टी सिक्स होगी, क्योंकि माइनस थ्री उसमें से माइनस करोगे। फिर फोर्टी सिक्स में से थ्री गए, फोर्टी सिक्स और माइनस थ्री कितना होगा तो फोर्टी थ्री होगा, और लास्ट की जो फोर्थ टर्म रहेगी तो फोर्टी थ्री में थ्री माइनस करोगे तो कितना होगा, फोर्टी हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो लास्ट लास्ट मतलब फोर्थ टर्म फ्रॉम एंड वो कितना आएगा, फोर्टी आएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि पहले आप गिवन एपी लिखोगे, उसमें से कॉमन डिफरेंस फाइंड करोगे तो पॉजिटिव थ्री आएगा, फिर उसको रिवर्स करोगे तो रिवर्स करने के बाद में फर्स्ट टर्म ए फोर्टी नाइन रहेगा तो कॉमन डिफरेंस कितना रहेगा, माइनस थ्री रहेगा। ओके, ओके, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो इन एन एपी आपके पास एक एपी दिया है जिसमें टेन टर्म फोर्टी सिक्स दिया है और फिफ्थ और सेवन टर्म का सम दिया है फिफ्टी टू। तो फाइंड करना एपी, आपको एपी फाइंड करना है। तो एपी फाइंड करने के लिए आपको T one, T two, T three, T four निकालना पड़ेगा। तो T one, T two, T three निकालने के लिए आपको ए और डी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ए और डी आपको इस टेन टर्म जो 46 दिया उससे एक इक्वेशन मिलेगा, फिफ्थ और सेवन टर्म का सम 52 दिया इससे एक इक्वेशन मिलेगा। दोनों को सॉल्व करेंगे तो ए और डी की वैल्यू निकलेगी और उस ए और डी की मदद से आपको स्टार्टिंग के थ्री टर्म्स बोले तो उस थ्री टर्म की मदद से आप एपी फाइंड आउट कर सकते हो। तो सबसे पहले सॉल्यूशन में इन द एपी टेन टर्म दिया तो टी टेन फोर्टी सिक्स दिया है और फिफ्थ और सेवन टर्म का सम मतलब टी फाइव और टी सेवन, फिफ्थ टर्म और सेवन टर्म का सम टी फाइव और टी सेवन इनका सम फिफ्टी टू दिया है। नाउ टी एन का फॉर्मूला लगाएंगे A plus N minus one into D. तो टी टेन बोला मैंने तो टी एन के जगह टेन आ गया, ए जैसा का वैसा ten minus one into D. अब ए और डी की वैल्यू हमको नहीं पता तो ये ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। टी टेन की वैल्यू फोर्टी सिक्स दिया है तो A plus nine D equal to forty six, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। तो मैंने बोला था कि टेन टर्म्स इज फोर्टी सिक्स से एक इक्वेशन मिलेगा। नाउ फिफ्थ टर्म और सेवन टर्म का सम फिफ्टी टू दिया है तो टी फाइव बोला तो A plus five minus one into D आएगा, तो फाइव माइनस वन यानी फोर डी, तो ए प्लस फोर डी होगा और टी सेवन के समय A plus six D, shortcut में लिख सकते हो A plus N minus one into D वाला फार्मूला लगा के तो ए प्लस सिक्स डी हो जाएगा। तो ए टी फाइव यानी ए प्लस फोर डी होगा, टी सेवन यानी ए प्लस सिक्स डी होगा, ठीक है। अब ए और ये ट्वाइस ए हो जाएगा, फोर डी और सिक्स डी टेन डी हो जाएगा और इक्वल टू फिफ्टी टू। अब पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड हो रहा है तो divide both side by two, तो two A by two A हो जाएगा, टेन डी को टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव डी और फिफ्टी टू को टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। तो ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड रहेगा। अब फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करो तो ए एलिमिनेशन मेथड का यूज करेंगे तो ए से ए सब्सट्रैक्ट हो सकता है, ए से गायब हो सकता है, दोनों का कोएफिशिएंट सेम है तो सब्सट्रैक्ट करेंगे equation number first and second. तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो फर्स्ट इक्वेशन जैसा का वैसा रहेगा, सेकंड के साइन सभी चेंज हो जाएगा, ये प्लस ये तो माइनस ये हो जाएगा, फाइव डी है तो माइनस फाइव डी हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी सिक्स है तो माइनस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, क्योंकि हम सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ए से ये कैंसिल हो जाएगा और नौ डी में से फाइव डी गए तो फोर डी बचेगा और फोर्टी सिक्स में से माइनस ट्वेंटी सिक्स गए तो कितने बचेंगे, ट्वेंटी बचेंगे। तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव आ जाएगी, ठीक है। डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव आ जाएगी। अब ये जो डी की वैल्यू जो फाइव है इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर देंगे इसके जगह, तो ए प्लस नाइन डी के जगह फाइव आ जाएगा और इक्वल टू फोर्टी सिक्स जैसा का वैसा रहेगा। तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ये रिपीट टर्म होगी, इसको लिखना नहीं चाहिए था। ओके, तो नाइन फाइव जा forty five equal to forty six, ये प्लस फोर्टी फाइव उधर गया तो माइनस फोर्टी फाइव, और फोर्टी सिक्स में से फोर्टी फाइव गए तो कितना बचेगा, वन बचेगा। तो ए की वैल्यू क्या होगी, वन। अब ए भी पता हो गया और डी भी पता हो गया, तो ए की वैल्यू वन है, डी की वैल्यू फाइव है, तो आप आप ए भी फाइंड कर सकते हैं। तो ए पी फाइंड, तो एपी की पहले टर्म्स फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट टर्म मैंने ए, फर्स्ट टर्म मैंने ए होता है, फर्स्ट टर्म मैंने क्या होता है, ए होता है। तो फर्स्ट टर्म मैंने ए होता है तो ए यानी वन होगा, सेकंड टर्म मैंने A plus D, T three यानी A plus two D, T four यानी A plus three D. Okay, तो कॉमन डिफरेंस कितना है, फाइव है, तो वन में फाइव ऐड करोगे तो सिक्स, सिक्स में फाइव ऐड करोगे तो इलेवन, इलेवन में फाइव ऐड करोगे तो सिक्सटीन आएगा। तो six eleven six, sorry one one आएगा फर्स्ट में, वन यहाँ लिखना चाहिए था, वन तो वन सिक्स इलेवन सिक्सटीन, ये आपकी क्या रहेगी, रिक्वायर्ड टर्म रहेगी, रिक्वायर्ड एपी रहेगी। तो फर्स्ट टर्म मैंने ए, सेकंड टर्म मैंने ए प्लस डी, तो ए के जगह वन है, डी के जगह फाइव है, तो वन प्लस फाइव तो सिक्स हो जाएगा। फिर ए प्लस टू डी है तो टू फाइव जा टेन, वन प्लस टेन इलेवन हो जाएगा। फिर थ्री फाइव जा ten, A plus three D तो ए की जगह वन, थ्री डी यानी थ्री फाइव जा टेन, ठीक है नहीं, डी की जगह फाइव है तो थ्री फाइव जा टेन हो जाएगा, तो वन प्लस फिफ्टीन सिक्सटीन हो जाएगा। तो आपके पास जो आंसर रहेगा, तो रिक्वायर्ड एपी क्या होगी, one one six eleven sixteen, ये आपके पास रिक्वायर्ड एपी रहेगी। और सब में डिफरेंस कितने का, फाइव का, तो वन में फाइव ऐड करोगे तो सिक्स, सिक्स में फाइव ऐड करोगे तो इलेवन। अब बात करेंगे फोर्थ क्वेश्चन की कि the AP in which fourth term is minus fifteen. ये भी बिल्कुल ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह है कि fourth term is minus fifteen, बस ऊपर वाले टर्म में एपी फाइंड करना था, इस बार सम फाइंड करना है, ठीक है। तो आपके पास फोर्थ टर्म दी है माइनस फिफ्टीन, नाइन टर्म दिया है माइनस थर्टी, तो आपको सम ऑफ टेन टर्म निकालना है। तो सम निकालने के लिए, एस एन निकालने के लिए ए और डी की जरूरत पड़ती है, तो ए और डी नहीं पता, तो ए और डी इस कंडीशन से निकलेगा। फोर्थ टर्म से एक इक्वेशन मिलेगा, नाइन टर्म से एक इक्वेशन मिलेगा, दोनों को सॉल्व करेंगे तो ए और डी निकल जाएगा। और ए और डी निकलने के बाद में हम sum of and ten terms क्या, सम ऑफ हजार टर्म्स भी हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एपी में क्या दिया है, फोर्थ टर्म दिए माइनस फिफ्टीन, नाइन टर्म दिए माइनस थर्टी, और हमको टेन टर्म्स का सम निकालना है। तो फोर्थ टर्म और नाइन टर्म, तो हम टी एन का फार्मूला लगाएंगे, A plus N minus one into D. तो फोर्थ टर्म बोला तो ए प्लस थ्री डी आएगा, फोर है तो एक कम, ए प्लस थ्री डी, क्योंकि एन है तो ये एन से एक कम होता है, तो फोर है तो ए प्लस थ्री डी हो जाएगा। टी फोर की वैल्यू माइनस फिफ्टीन, तो A plus three D equal to minus fifteen, ये आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, क्योंकि टी फोर की वैल्यू माइनस फिफ्टीन दी है, देखो, तो ए प्लस थ्री डी यानी माइनस फिफ्टीन, ये आपका इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। अब बात करेंगे टी नाइन, तो टी नाइन बोला तो ए प्लस एट डी होगा, एन से एक कम, और टी नाइन की वैल्यू माइनस थर्टी दी है, तो ए प्लस एट डी यानी माइनस थर्टी हो जाएगा, ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड। तो यहाँ पे ए एलिमिनेट हो सकता है, तो सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड। तो इक्वेशन फर्स्ट के साइन चेंज नहीं होते, देखो ए प्लस थ्री डी ये माइनस फिफ्टीन जैसा का वैसा है, फिर इसके साइन चेंज हो जाएंगे, ये प्लस ए तो माइनस ए, प्लस एट डी तो माइनस एट डी, माइनस थर्टी तो प्लस थर्टी हो जाएगा। ओके, प्लस थर्टी। अब बताओ ए से ए कैंसिल हो जाएगा, एट डी में से थ्री डी गए तो माइनस फाइव डी बचेगा, और थर्टीन में से थर्टी में से फिफ्टीन गए तो फिफ्टीन बचेगा। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस थ्री आ जाएगी। ओके, क्योंकि ये माइनस है ये प्लस है तो माइनस थ्री हो जाएगी। अब डी की वैल्यू माइनस थ्री होगी, अभी डी की value minus three equation first में पुट करो चाहे इक्वेशन सेकंड में पुट करो। मैंने इक्वेशन फर्स्ट में पुट किया, ये ए जैसा का वैसा प्लस थ्री जैसा का वैसा, इस डी के जगह क्या आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा, और ये माइनस फिफ्टीन जैसा का वैसा रहेगा। फिर ये plus minus minus three three जा नाइन हो जाएगा, ये माइनस फिफ्टीन जैसा का वैसा, माइनस नाइन उधर गया तो प्लस नाइन हो जाएगा राइट हैंड साइड में, और माइनस फिफ्टीन प्लस नाइन तो कितना आ जाता है, माइनस सिक्स आ जाएगा। तो ए की वैल्यू माइनस सिक्स। अब ए भी पता हो गया, डी भी पता हो गया, तो आप सम ऑफ एन टर्म्स निकाल सकते हो। तो एस एन का फॉर्मूला लगाएंगे n by two twice a plus n minus one into d. तो आपको टेन टर्म्स का सम निकालना है, तो एन के जगह टेन आ जाएगा, एन के जगह टेन आ जाएगा तो टेन बाय टू, फिर ट्वाइस ए, तो ए के जगह माइनस सिक्स आएगा, एन के जगह टेन माइनस, एन के जगह कितना आएगा टेन, तो टेन में से वन के तो नाइन होगा, शॉर्टकट मार दिए। एन के जगह टेन, टेन में से वन के तो नाइन, और डी की वैल्यू कितनी दी है, माइनस थ्री दी है। ओके, अब आगे सॉल्व करो, टेन बाय टू कितना होता है, फाइव होता है, टू सिक्स जा माइनस ट्वेल्व, और ये plus minus minus nine three जा ट्वेंटी सेवन, तो माइनस ट्वेल्व और माइनस ट्वेंटी सेवन तो माइनस थर्टी नाइन होगा, सेवन और टू नाइन, टू और one three, minus thirty nine. अब फाइव को माइनस थर्टी नाइन से मल्टीप्लाई करो तो फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के फाइव बचे कितने, फोर, यहाँ पे फोर इमेजिन करो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन और बचे फोर तो नाइनटीन, माइनस नाइनटीन, तो माइनस वन नाइनटी फाइव, ये sum of first n term of AP होगा। तो फर्स्ट एन टर्म नहीं, सॉरी यहाँ टेन टर्म्स, तो ये टेंथ टर्म का क्या, टेन टर्म्स, टेंथ टर्म भी नहीं आएगा, टेन टर्म्स आएगा जस्ट, ठीक है। तो sum of first ten terms, ten terms का जो सम है फर्स्ट वो कितना है, माइनस वन नाइनटी फाइव। तो इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर फोर हुआ। अब इसके बाद में हम आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ये फिफ्थ क्वेश्चन, ये फिफ्थ क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे लॉजिक वाले क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है, टू एपीज दी है, ये एक एपी होगी nine comma seven comma five dash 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 dash, ये एक एपी होगी twenty four comma twenty one comma eighteen dash dash dash, ये सेकंड एपी होगी। तो इसमें क्या बोल रहा है, n term of both the progression, इस प्रोग्रेशन का और इस प्रोग्रेशन का, मतलब इस एपी का और इस एपी का जो एन टर्म्स है टी एन, दोनों इक्वल है। तो हमको फाइंड करना है value of n and n terms, हमको एन की वैल्यू फाइंड करनी है और एन टर्म्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आपके पास जो एपी दी है फर्स्ट एपी है nine comma seven comma five, तो इसमें ए यानी कितना होगा, नाइन होगा, कॉमन डिफरेंस कितना होगा, माइनस टू, है कि नहीं, माइनस टू क्यों, क्योंकि सेवन में से नाइन गए तो माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस माइनस टू है, ए की वैल्यू नाइन है। तो हम टी एन इसकी एन टर्म फाइंड कर लेते पहले, क्योंकि दोनों की एन टर्म हमको फाइंड करना है सबसे पहले। तो इसकी एन टर्म यानी टी एन होगा, तो टी एन का formula a plus n minus one, one into d, तो ए की जगह नाइन आ जाएगा। अब एन की वैल्यू तो हमको पता नहीं है, एन तो जैसा का वैसा रहेगा, एन माइनस वन, हमको एन तो फाइंड भी करना है, फिर डी की जगह माइनस टू। अब इसका ब्रैकेट खोलो, नाइन जैसा का वैसा, ये minus two into plus nine minus two n होगा, Minus one into minus two तो प्लस टू हो जाएगा। अब नाइन और टू कितना होगा, इलेवन, तो इलेवन माइनस ट्वाइस एन, ये आपका एन टर्म हो गया इस एपी का। अब बात करेंगे सेकंड एपी की। सेकंड एपी क्या बोल रहा है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी वन और एटीन। तो इसमें फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म को हमने ए डैश दे दी क्योंकि उसमें ए दिए थी, इसमें ए डैश दे दिया। तो ए डैश कितना होगा, ट्वेंटी फोर, यहाँ पे कॉमन डिफरेंस डी था तो यहाँ कॉमन डिफरेंस डी डैश दे दिया, तो ट्वेंटी वन में से ट्वेंटी फोर गए तो माइनस थ्री बचेगा। यहाँ पे एन टर्म टी एन थी, यहाँ पे एन टर्म टी एन का डैश कर दिया, तो इक्वल टू में क्या होगा, A dash plus N minus one into D dash होगा। तो ए डैश की वैल्यू ट्वेंटी फोर है, एन हमको नहीं पता, एन हमको फाइंड आउट करना है, तो एन माइनस वन और डी डैश कितना होगा, तो माइनस थ्री होगा, ठीक है। अब बताओ ये माइनस थ्री दिख रहा है डी डैश, ओके। अब ट्वेंटी फोर जैसा का वैसा ये माइनस थ्री एन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस थ्री हो जाएगा, तो twenty four plus three twenty seven minus three N, तो ये टी एन डैश हो गया। अब बोल रहा है कंडीशन क्या है, फ्रॉम गिवन कंडीशन, कंडीशन क्या दी है कि दोनों की एन टर्म इक्वल है, मतलब टी एन और टी एन डैश दोनों इक्वल है। तो टी एन की जगह क्या आएगा, इलेवन माइनस टू एन आएगा और टी एन डैश की जगह twenty seven minus three N आएगा। अब माइनस टू एन जैसा का वैसा माइनस थ्री एन इधर आएगा तो प्लस थ्री एन, क्योंकि हमको एन फाइंड आउट करना है, तो एन वाली टर्म को एन की तरफ ले जाएंगे, और प्लस इलेवन उधर गया तो माइनस इलेवन हो जाएगा। तो थ्री एन में से टू एन के तो कितने बचेंगे, जस्ट एन बचेगा। ट्वेंटी सेवन में से इलेवन के तो सिक्सटीन बचेगा, सेवन में से वन गए सिक्स और टू में से वन गया वन, तो एन की वैल्यू क्या रहेगी, सिक्सटीन रहेगी। तो एन की वैल्यू निकल गई। अब now N term निकालनी है, तो एन टर्म चाहे इससे निकालो चाहे इससे निकालो, दोनों से आंसर इक्वल निकलेगा क्योंकि दोनों इक्वल है, चाहे ये लो चाहे ये लो। तो मैंने ये फर्स्ट वाला ले लिया, ठीक है। तो एन के जगह सिक्सटीन डालोगे तो सिक्सटीन टू जा कितना होता है, थर्टी टू, और थर्टी टू में से इलेवन गए तो टू में से वन गया वन, थ्री में से वन गया टू, तो माइनस ट्वेंटी वन रहेगी। तो एन टर्म जो रहेगी वो ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी वन रहेगी और एन की वैल्यू क्या रहेगी, सिक्सटीन रहेगी। चाहे आप इसमें डालो आपकी N terms hundred percent minus twenty one निकलेगी, क्योंकि यहाँ पे सिक्सटीन डालोगे तो सोलह थ्री जा सिक्सटीन थ्री जा सोलह थ्री अट्ठाईस, सोलह थ्री फोर्टी एट होता है, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, तो फोर्टी एट में से ट्वेंटी सेवन माइनस करोगे तो hundred percent minus twenty one ही आएगा। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कवर किए। आप एक बार इनको लिखो, स्क्रीनशॉट लो, स्क्रीनशॉट लेने के बाद में इनको लिखो, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ नोट चाहिए तो मेरी ईमेल पे आ, आपको ईमेल, मेरी ईमेल, मैं नेक्स्ट वीडियो में ईमेल डिस्क्रिप्शन में, इसके डिस्क्रिप्शन में मैं ईमेल आईडी दूंगा, उस ईमेल आईडी पे मुझे बताना सर इसकी पीडीएफ नोट्स चाहिए तो मैं आपको पीडीएफ नोट्स भी भेज दूंगा। पीडीएफ नोट्स से या वीडियो से स्क्रीनशॉट लो और स्क्रीनशॉट लेने के बाद में आप इसे लिखो, लिखने के बाद में आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। और ये वीडियो देखने के बाद में अगर आपको ऐसा लगता है कि सच में हमको बेनिफिट हो रहा है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा।